बिस्मिल्यार मुर्हीम असलाम लेकम फ्रेंड वेलकम टो चैनल ठीक इन्फो तो हम शेयर कर रहे हैं आज आपके साथ जनल साइंस या GSC 101 का जो क्विज हो रहा है आज का जो ग्रेंट कुईज है GSC 101 का तो आप 100% उसको सोल कर सकेंगे तो इसमें आपको मैं कुरेक्ट रिपीटेड जो क्विजिस हैं या चितने भी कुईजिस आते हैं वो मैं आप से शेयर कर रहा हूं ठीक है ना तो पहला सवाल है दी नार्मल ब्रीफिंग प्रॉसेश इस कंट्रॉल प जो नार्मल ब्रीफिंग प्रॉसेश वहते हैं इसको कौन क्न्ट्रॉल करता है तो इसको वेंट्रिक अनसर बैटुल अर्जिस इसका सब्सक्राइव आग्हार खुराइबए है। उन और्गनिजम को हम कहते है। प्रोर्डूसर्स ठीक है ना? इसका सहिए। उप्षिन क्या है। फॉर्डूसर्स ठीक हो गया। अगला प्रेशन है वह तेरल डिटिस्थ। है। े इस्देरी स्टम जा यह हमारा व्डी ब्रीभिःथिंग Mario हमारा जिसे एंड आठी बरीबेटिंग टिर्फियंग ते यहीं एक अगला मूट पेज़ों है ण्रहो यो में ब्लॉड इन्टो ब्लड इत कि फीड़े फिजन जो है लंग से स्टेम में किस रस्ते से जाती है तो इसका अंसर है ये वाला small blood vessels होती है उनके तरीए से एकसी जो है pass-out होती है किसमें blood stream एक है नहीं, small blood vessels in lungs. lungs के नज़र small blood vessels होती है option D, right option है कि lungs में small blood vessel in the lungs. अगला कोशन है, what is the purpose of the little hairs inside nose, जो नाख के अंदर चोटे बाल होते हैं, उनका क्या मकसद होता है, to keep dust out of the lungs, ठीक है न, इसनका मकसद क्या होता है, कि dust या चोटे चोटे पार्टिकल्स को आपके लंग्स में जाने से रोके, अगला क्या है, इसनका मकसद क्या होता है, एकला क्या है, एक जगह रहते हैं और इंटर ब्रीड या यह वहां पर इनके असल भी बढ़ती रहती है, उन ग्रूप ऑफ और उनका क्या गयते हैं, पापुलेशन, ठीक है, न, पापुलेशन इस राइट ओप्शन, एकला क्या है, जिस समाल, समालस ब्लेड वैसल और जिस समालस ब्लेड वैसल होती हैं, वो क्यों सी हैं, कैपलरीज को समालस ब्लेड वैसल कहा जाता है, अगला क्या है, फ्लावर्स हैं, इंद फीमेल पाट्स कारउाड, फ्लावर्स के मेल और फीमेल पाट्स होते हैं, उनको क्या कहते है, स्टेंब प्लेड प्लेड बेड़सल, अंटीजेन के पर बनते हैं, surface of a red blood cell के पर बनते हैं, a single living thing, single living things को हम कहते हैं, organism कहते हैं, अगला question है, right ventricle, ventricle pushes blood in the pulmonary artery towards, जो right ventricle होती है, वो पुश करती है blood को pulmonary artery के अदर towards lungs, पुल्मरी यानि ब्लड जो है राइट प्रेंट्रिकल से पुल्मरी आरटरी से होता हुआ लंक्स के अंदर जाता है तो दी ऑप्षानी जा राइट ठीक हो गया अगला क्शन है हो मैनी क्रोमोसोंज ड़स और नार्मल मिच्योर मिन स्पर्म सेल्स है कुंटें यानि जो नार्मल हुमन बीइंग होता है उसके अंदर क्रोमोसों की ताथ कितनी होती है 46 46 दी जा राइट ओशन अगला क्शन है विच अलिमेंट इन दी ब्लड इस राउंड और क्लालस ब्लड में का कौन सा अलिमेंट जो है राउंड और कलालस होता है इसका उप्शन सी है वाइट प्लेट सेल और राउंड होता है और कलालस होता है ठीक है ना तो राइट उप्शन है सी वाइट ब्लेट सेल ठीक है ना आपने इसके रैट निशान को नहीं देखता है कि अगले क्समें कि आपको आपको बता हああ hot ScotCH मैं इस फ tahu फॉर्मिंधी सीट किसे बनते हैं जाइगोर से बनते हैं ढखंडा yards और से एर चैनर एंटर डी बाड़ी & टरेवल नंग्स हावा जो है नबार्डी लॉंग्स के अंदर जाती है किस से थुरू नोज एंड तुरू मौग्ट एंड लॉऌस यही दर नाग से हुआ लंग्स के इन जा ती एग लाने पैसी मेर्ण गलेशान है ल्फ कलर ओफ बल्ट सेयल ही जु दूा का कलर है वो शे वाजा से है, Hemoglobin की वजा से, Red Blood Cells का Color Red होता है. From what source do cells get their food? किस सरीय से जो cells है, अपने हुराख असल करते हैं, वो करते हैं, cell अपने हुराख असल करते हैं, bloods, bloods, ठीक है, इस इस राइट अशर, blood. हैं वा इस ब्लड़ दैट फ्लो फ्रॉम दी लंग्स टू दी हर्ट रेड रद रेदर देन डॉर्क रेड ठीक ना ब्लड का कलर जो है ना ब्रैट रेट कूं होता है बजाएर डारक रेड के किसकी वजासे होता है यह oxygen में एक सिर्ट जो oxygen होती है वह blood को red बना देती है ठीक है ना bright red अगला question है organism move from the lungs into blood stream through organism जो lungs say blood stream sorry दोबारा यह question repeat हो गया oxygen move from the lungs into blood stream through oxygen moves करती है lungs say blood stream के अंदर किस के दिरीए से तो इसका सही answer है small blood vessels in the body option d is right option यह question बहुत है मैं एक सर्पीट हो गया है बुक्ति ग्रूप्स के अंदर left ventricle pushes towards left ventricle pushes blood towards orta left ventricle जो है blood को पुछ करती है और ता कि दराव दी में कॉंटेंट आफ दी ब्लाड प्लाजमा इस oxygen जो में कॉंटेंट है blood plasma का वो कौंसा है oxygen है ठीक है अगला करशन है विच वन है जो नॉ नॉकलेस नॉकलेस किसका नहीं होता विच इसका red blood cell का नॉकलेस नहीं होता ठीक नॉप्शन बीजा राइट ओप्शन अगला करशन है वट वट वाट इदी ओर्गन देट पांप्स ब्लड आल थू दी मुमन बाडी मुमन बाडी के मतले पूरा खून पहुन पहुचाता है कौंसा और्गन क्राता है हर्ट हर्ट इस ऑर्गन वीच पांप्स ब्लड इन्टु टू थू अव्टी बाडी परिटिक है अगलों क्वशन समालस ब्लड वैसल्स को क्या कहते हैं कैप्लरी कहते हैं यह कशन रपीट हो रहे हैं तो अक्सर दोस लोगों के कोई पे यह is important to the blood and to the cell. Why oxygen is important for blood and cells? Oxygen is necessary for cell growth and energy. Lesion is necessary for cell growth and energy. Oxygen is necessary for cell growth and energy. Option D is the right option. Animals that consume r2 tropes for their food and energy are जो आर्टो ट्रोप्स अपनी उन्हें खुराग खुद बनाते हैं उनको गया कहते हैं प्रेडूसर कहते हैं आर्टो का मतलब है खुद खुराग बनाने वाले आर्टो को किया कहीं जो प्रेड़ निकालते हैं उनमें पानी और यूजर यूरे के सड़ में किस तिसकी रजाफियत और एक्सेस होती हैं साल्ट की ठीक है ना ऑप्शन ए राइट ऑप्शन ए अगलो कैसे निटायर प्लैनेट्स एंड ओ अल और अज़ लिविंग और नॉन पार्स हैं उनको क्या कहते हैं Biosphere कहते हैं ठीक है न कि वाट इणाधर नेम ओफ दूसरा नाम क्या है ट्रक क्या है या ट्रक किया विड़ायम का दूसरा नाम है यह इस भाई ब्लुप्रेशर इस इस ब्लुपरेशर इस फांद इन दी है इस मिह पाया जाता है औरोटा, A-O-R-T-A, औरोटा, औरोटा हार्ट के बिलकुल साथ होता है, इसके साह उपर ब्लड प्रिश्र पोस जादा होता है, The removal of the metabolic waste of an organism is, metabolic waste के जो removal होता है, उसको हम कहते हैं, excretion, excretion मतलब है कि किसी भी organism से metabolic waste को निकालना, In mammals that are seasonal breeders, females are receptive only once a year, this is called, यहनी एक साल में एक दफा जो mammals को दूद पिलाते हैं, उनको कहते हैं, A-Storyous cycle, A-Storyous cycle, अगला कर्षिन है, The separation of a blood content in the centrifugation based upon their blood contents का अलग करना, किस के ओपर लग होते हैं, Decenties, Decenties का मतलब है, जो bloods के अंदर different parts होते हैं, red blood cells, platelets और white blood cells, उनको अलग, उनको इसको Decenties कहते हैं, उनकी base पर bloods को separate किया जाता है, Centrification technique के दरिये से, अगला कर्षिन है, The organ that produces urea and uric acid as a by-product of the breakdown of protein in disease, जो organs जो हैं, ऐसे urea, uric acid को produce करते हैं by-product के तोर पर उसको organs को क्या कहते हैं, लीवर कहते हैं, lever produce करता है, urea, uric acid को अगला कर्षिन है, The interaction between biotic populations and a biotic factor is in a community, जो interaction होती है, biotic और और biotic factor के दरिमियन, उनको कहते हैं, ecosystem कहते हैं, वो ecosystem बनाते हैं, The ocean is a right ocean. Thanks for watching my video, for more update, please subscribe to my channel, यसी तरह मैं आपको VU की दो different assignments हैं, उनकी solution आपके साथ share करता रहता हूँ, तो आप इस channel साथ जूरे नहीं ताकि आपको इसका फैदा हो.